नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Suzlon Energy लिमिटेड। ये स्टॉक 61.90 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में फ्राइडे को इसने 0.68% का अप मूव दिया था। मार्केट कैप है इसकी 83,642 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 13.30% है। बुक वैल्यू इसकी 2.91 है। डिविडेंड यील्ड ज़ीरो है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं एंड फेस वैल्यू टू है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो स्टॉक 15 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो मीडियम से नीचे है फाइव इयर्स के टाइम स्पैन पे एंड वन मंथ के टाइम स्पैन पे देखें तब भी नीचे है, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है हमारे पास। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन में देखें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन अभी 38.05 पे है। लास्ट क्वार्टर में 36.82 पे था, तो अभी थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ है। And sales quarter on quarter decrease हुई हैं, पर ओवरऑल जो रिजल्ट है वो अच्छा आया है। अभी के लिए शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स का होल्डिंग 0.01% कम हुआ है। एफ आई आईज़ ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है एंड अभी तक की यहाँ 2021 से लेके अभी तक की सबसे ज़्यादा होल्डिंग है इसकी। एंड डी डी I eyes ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, अभी तक की सबसे ज़्यादा नहीं है, बट येस यहाँ पे इसने होल्डिंग अपनी कम कर दी थी सितंबर 2022 में एंड उसके बाद की अभी तक की सबसे ज़्यादा होल्डिंग है। गवर्नमेंट की कोई होल्डिंग नहीं है एंड पब्लिक के पास 56.03% है। पहले पब्लिक के पास 60.85% था। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स कम हुए हैं। एंड अभी चलते हैं इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, हमने लास्ट जो एनालिसिस करी थी तब हमने बात करी थी कि यहाँ पे हमें इन्वर्टेड हैमर मिल रहा है, हो सकता है कि ये थोड़ा सा उस तरीके से शूटिंग स्टार वाला पैटर्न बनाए, बट इतने कोई मूव मिला नहीं था कि शूटिंग स्टार वाला पैटर्न बनाता ये। तो अभी के लिए देखिए तो ये जो सपोर्ट है इसको ये लेके चला हुआ है एंड यहीं से इसके नीचे से थोड़ा सा रिवर्सल भी इसने लिया है। एक बार इसकी वीकली चार्ट पे चलते हैं, देखते हैं कि पुराना पैटर्न इसका कितना स्ट्रांग है, ये वाला होल्ड कितना स्ट्रांग है। तो एक बार देख लेते हैं हम इसको, जस्ट सेकेंड। ओके, तो स्टॉक अभी यहाँ पे ट्रेड कर रहा है एंड uh, हमने इसके बारे में भी बात करी थी कि यहाँ से निकलना थोड़ा सा uh, मुश्किल है क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस है वो काफ़ी स्ट्रांग है, ये काफ़ी टाइम तक सपोर्ट बना था, उसके बाद मार्केट नीचे गई थी, तो यहाँ से निकलना थोड़ा सा मुश्किल है, तो वो वाला हिकअप भी यहाँ पे आ रहा है। एंड वीकली आरएसआई की बात करें तो वीकली आरएसआई काफ़ी हाई है इस टाइम पे, 77.53 है। एंड यूजुअली uh, यहाँ से देखते हैं रिवर्सल मिलता है कि नहीं मिलता है। इसे थोड़ा सा ऊपर से रिवर्सल इसको ज़रूर मिलता है, थोड़ा सा ऊपर जाके इसको रिवर्सल मिलता है सेवेंटी नाइन एटी के आसपास से। अगर वहाँ से रिवर्सल नहीं मिलता है तो हो सकता है कि ये वाला सिनेरियो फिर से देखना पड़े एंड काफ़ी अच्छे मूव देखने को हमें यहाँ पे मिले। अभी के लिए ये एक अप ट्रेंड का पैटर्न वीकली चार्ट पे बना रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा लेके चल लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ अप ट्रेंड क्लियरली तो नहीं बन रहा है, बट कुछ तो बन रहा है ये, तो इसको एक बार थोड़ा सा टेंटेटिव लेके चलते हैं। इसको बड़ा आ, उसको प्रोमिनेंट उस तरीके से नहीं करेंगे। अगर देखते हैं अगर इसके ऊपर करता है ये बिहेव अच्छे से, आ, इसके जो चैनल हैं इसके ऊपर यू नो रिएक्ट करता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं करता है तो देखते हैं। एक बार हम चलते हैं इसके डेली चार्ट पे। डेली चार्ट पे चल के देख लेते हैं चैनल कैसा बन रहा है। तो चैनल यहाँ पे तो नॉट बैड दिखा रहा है, वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ही स्ट्रेट था एंड इसका एंगल भी थोड़ा ठीक ही बन रहा है, तो इतना आई मीन बुरा चैनल नहीं बोल सकते इसको बना हुआ। तो वीकली चार्ट पे कई बार ऐसा कर देता है ये। तो अभी के लिए तो चैनल सही लग रहा है, तो अभी के लिए चैनल की रेजिस्टेंस तो नहीं है, बट येस चैनल की रेजिस्टेंस आ सकते हैं जो हम मंथ एंड के target लेके चले हैं। एंड इस target को अचीव करने के लिए हमें लगभग लगभग सिक्स परसेंट के मूव की ज़रूरत है जो हम target लेके चले थे, जो कि है हमारे सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स के target. तो अभी डेली आर एस आई देखें तो डेली आर एस आई भी काफ़ी ऊपर जा चुकी है, seventy eight point three six पे है। एंड यहाँ से रिवर्सल एक बार चेक कर लेते हैं हमें मिलता है या नहीं मिलता है। यूजली ये एटी से ऊपर से ही रिवर्सल लेता है एंड यहाँ पे इसने रिवर्सल लिया था तो लिया था इसने seventy seven point four six पे, उससे तो ऊपर ये जा चुका है। अभी हो सकता है थोड़ा सा क्रॉल करे और उसके बाद ये मूव दे या करेक्ट होके जाए। अगर करेक्ट होती है तो मुझे लगता है कि करेक्ट होने के बाद सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट से ये वापस चली जाएगी, सिक्सटी नाइन के आसपास से ये मुझे लगता है सपोर्ट लेके वापस जा सकती है। आर एस आई की बात कर रही हूँ यहाँ पे। एंड प्राइस प्राइस की बात करें, फ्रेश एंट्री की बात करें तो उससे पहले एक बार बी एस ई पे चलेंगे हम। बी एस ई पे देखिए इसका प्राइस बैंड फाइव परसेंट का है। हमने बात करी थी अगस्त के फर्स्ट वीक में या अगस्त के कहीं भी हो सकता है चेंज हो जाइए, क्योंकि बाई मंथली का यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आ, वो हुआ है, तो उस कॉन्सेप्ट पे चल रही है। तो मुझे लगता है कि नेक्स्ट वीक में हो सकता है कि हमें इसका प्राइस बैंड जो है वो टेन परसेंट होता हुआ दिखाई दे। श्योर नहीं है, देखते हैं कि किस किन सर्कमस्टांसेस में करते हैं। डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो forty one point six eight percent गया है, जो कि काफ़ी अच्छा डिलीवरी परसेंटेज गया है। मूव इसको बहुत छोटू सा मिला है, हालांकि यहाँ पे ये जो बना है कैंडल ये दिखा हमें रेड रही है, पर ये कहीं ना कहीं ग्रीन कैंडल है। और वो क्यों है, क्योंकि ये अपनी ओपनिंग से नीचे क्लोज हुआ है, इसलिए ये रेड दिखा रहा है। गैप अप ओपनिंग हुई थी इसकी छोटू सी। तो अभी के लिए वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम आया है sixty seven point eight five million का। उससे पहले वॉल्यूम था वन सेवनटीन करोड़ का, उससे एंड अभी आया है सात करोड़ के आसपास। उससे पहले वॉल्यूम था नौ करोड़ के आसपास, उससे पहले था अट्ठाईस करोड़ के आसपास। तो वॉल्यूम में फ्लक्चुएशन काफ़ी देखने को मिल रही है।
ठीक है, यहाँ पे तो मैं मान सकती हूँ कि कम वॉल्यूम था, अपर सर्किट में लॉक हुआ था। यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम आया था, उस दिन फ्लक्चुएशन भी थी क्योंकि बजट था उस दिन, तो फ्लक्चुएशन भी हुई थी। यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम आया था, अपर सर्किट में लॉक हुआ था। एंड यहाँ पे हमने जब वीडियो बनाई थी तो हमने बात भी करी थी कि काफ़ी सारा ऑर्डर इसका पेंडिंग पड़ा हुआ है बाइंग पे, एंड हो सकता है कि ये हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग आगे के मूव दिखाए। तो अभी के लिए फ्रेश एंट्री की अगर बात करें तो ट्रेडिंग व्यू ने तो यहाँ पे बाई का फ्रेश एंट्री के लिए बोला है कि बाई की टेक्निकल एनालिसिस बनती है। मुझे भी लगता है यहाँ पे बाइंग का बनता है, बट वॉल्यूम के ऊपर थोड़ा सा हमें ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि वॉल्यूम में काफ़ी डाउन जंप आया है। एंड ये वाला सपोर्ट मुझे लगता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है अभी के लिए। उसके नीचे का ये वाला सपोर्ट जो है ये वाला लिया जा सकता है विच इज़ सिक्सटी। तो सिक्सटी का सपोर्ट मुझे लगता है यहाँ से रिवर्सल मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो ये भी है, फिफ्टी एट का सपोर्ट भी है, वहाँ से भी रिवर्सल मिल सकता है। एंड ये जो है ना काफ़ी गैप है, तो आपको मेरी पुरानी एनालिसिस अगर आपने देखी होगी तो उसमें मैंने बात करी है कि स्टॉक जो है वो गैप को फिल करने ज़रूर आता है। तो हो सकता है ये स्टॉक फिर से हमें यहाँ तक fifty seven point five zero के आसपास या फिफ्टी सेवन के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखे। अगर वहाँ पे मिलता है तो मुझे लगता है काफ़ी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। एंड जितनी जल्दी ये स्टॉक, कोई भी स्टॉक है, जितनी जल्दी इस गैप को कवर करता है उतना अच्छा रहता है। तो इस चीज़ का भी ज़रूर ध्यान रखिएगा एंड स्टॉप लॉस अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। तो अभी के लिए जो हमारे target हैं, थ्री ट्रेडिंग डेज हैं हमारे पास एंड सिक्स परसेंट के target हैं। अगर ये गैप फिल करने आता है तो, तो मुझे लगता नहीं है कि ये अचीवेबल हैं, बट अगर अदरवाइज़ कुछ रहता है क्योंकि सपोर्ट भी ये बना रहा है तो हो सकता है कि गैप बाद में फिल करे, या हो सकता है कि बार ऐसे भी होता है एक्सेप्शनल इशूज़ होते हैं कि कभी गैप फिल करते ही नहीं है, तो वो भी एक सिनेरियो बनता है। बट अभी के लिए दोनों सिनेरियो हमारे बनते हैं एंड target तो हम ये लेके चले, बड़े ज़्यादा प्रॉमिसिंग नहीं है क्योंकि आर एस आई भी काफ़ी ऊपर है, बट फिर भी थोड़ा सा संभल के ज़रूर चलें इस स्टॉक में क्योंकि वॉल्यूम की फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है इसमें। ठीक है, तो ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।